नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, VastuShastra में कहा जाता है कि जो महिला इस प्रकार खाना खाती है तो समझ लीजिए कि उस घर में गरीबी आना शुरू हो जाती है। दोस्तों, VastuShastra में साफ तौर पर कहा जाता है कि जो महिला इस प्रकार खाना खाती है तो वह घर धीरे धीरे बर्बाद हो जाता है और उस घर से माता लक्ष्मी जी भी अपना वास बनाकर छोड़कर चली जाती है और वह घर धीरे धीरे बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, वह कौन सा तरीका है जो महिला को खाते वक्त कभी भी नहीं अपनाना चाहिए, उसे जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। साथ ही दोस्तों, वीडियो के आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। साथ में अगर आप भगवान श्री कृष्ण जी के सच्चे भक्त हैं और आप भी उसकी रासलीलाओं को पसंद करते हैं तो आप एक बार हमारे कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिख दें। दोस्तों, ऐसा लिख देने से कृष्ण जी आपसे प्रसन्न हो जाते हैं और आपके सभी बिगड़े हुए काम बनना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, वह एक तरीका है कि एक महिला को कभी भी खड़े होकर खाना नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, VastuShastra में कहा जाता है कि जो महिला अगर खड़े होकर खाना खाती है तो उस घर में कभी भी अमीरी नहीं आती और वह घर पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, VastuShastra में यह भी कहा जाता है कि जो महिला खड़े होकर खाना खाती है तो वह घर कभी भी अमीरी का मुंह नहीं देखता और उस घर से माता लक्ष्मी जी सदा के लिए अपना वास छोड़कर चली जाती है और वह घर धीरे धीरे बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, अगर आपके घर की भी महिला इसी प्रकार खाना खाती है तो आप उसे ऐसे खाना खाने से रोकें, वरना दोस्तों आपके घर पर एक बड़ा संकट आने वाला है, जिस संकट को आप कभी भी पार नहीं कर सकते और आप उस संकट में डूबते ही चले जाओगे और आप एक दिन पूरी तरह से बर्बाद हो जाओगे।
दोस्तों, यह तो था वह एक तरीका जो महिला को कभी भी खाना खाते वक्त उपयोग में नहीं करना चाहिए। अगर एक महिला ऐसा कर लेती है तो वह घर पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। दोस्तों, और ना ही कभी महिला को तेजी से खाना खाना चाहिए, बल्कि उसे धीरे-धीरे और अपने पति के साथ खाना खाना चाहिए। कहा जाता है कि जो महिला धीरे-धीरे खाना खाती है और अपने पति के साथ खाना खाती है तो उस घर में कभी भी गरीबी नहीं आती और वह घर हमेशा ही अमीरी में अपना जीवन व्यक्त करता है। दोस्तों, vastushastra में कहा जाता है कि जो प्रेमी जोड़ा सुबह शाम दोनों साथ बैठकर खाना खाता है तो उस घर में कभी भी माता लक्ष्मी जी कभी भी उस घर को छोड़कर नहीं जाती और उस घर पर हमेशा ही पैसों की वर्षा होती ही रहती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। साथ में अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को जरूर दबा दें, ताकि दोस्तों आपको रोजाना ही ऐसे ज्ञान से भरी वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके। तो धन्यवाद दोस्तों।